क्या भारतीय जनता पार्टी के बुरे दिन शुरू हो गए हैं? जो वो ख्वाब देख रहे थे अच्छे दिनों का, हालांकि पार्टी के अंदर जो आप देख रहे हैं उन स्थिति लोगों की अच्छी अच्छी है, सिवाय गरीब जनता को छोड़कर, देश की आधी आधी से ज्यादा आबादी को छोड़कर। BJP के लोगों को देखिए, BJP के नेताओं को देखिए, कितना उनके पास जो है पावर, पैसा नजर आता है, उनके जो स्टेटस है वो नजर आता है। लेकिन खैर स्टेटस और पावर पर बात नहीं करेंगे, बात करेंगे BJP के बुरे दिन क्यों शुरू हो रहे हैं, क्यों भारतीय जनता पार्टी विपक्ष को तोड़ने का काम कर रही है। ऐसा विपक्ष आरोप लगाता है कि विपक्ष को खत्म करने की कोशिश है। कल पूरे दिन विपक्ष के नेताओं ने यही आरोप लगाया जब से संजय सिंह की गिरफ्तारी हुई है कि कैसे BJP रूल करने के लिए विपक्ष दल को खत्म करना चाहती है, इंडिया गठबंधन को तोड़ना चाहती है, इसीलिए वो उसे फंसा रही है और अपना काम जो है वो निकलवा रही है। ये तो कल आपने देख लिया खबर कि कैसे जो है सुबह रेड हुआ और शाम में संजय सिंह गिरफ्तार हो गए। कल ये पूरे दिन चला। लेकिन आज जो मैं आपको ताजा तरीन खबर बताने वाली हूं वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी पर भले ही आरोप है कि वो दूसरों के पार्टियों को तोड़ रही है, लेकिन उनकी पार्टी, जी हाँ, उनकी पार्टी खुद टूटती हुई नजर आ रही है। उनके पार्टी में खुद दरार जो है वो साफ तौर पर देखने को मिल रहा है। अब खबर ये निकल कर आ रही है दोस्तों कि साउथ के एक बहुत बड़े सुपरस्टार ने, जो BJP एनडीए गठबंधन के साथ अलायंस में थे, वो एनडीए गठबंधन से साथ छोड़ चुके हैं। सोचिए, प्रधानमंत्री ने अभी कुछ दिन पहले खुद को एक अकेला कहा था कि एक अकेला जो है वो सब पर भारी है, एक अकेले ने सबके नाक में दम कर रखा है, ऐसा ही कुछ कहा था। लेकिन फिर धीरे धीरे करके दो चार दिन बाद इस अकेले इंसान ने, एक अकेली पार्टी ने अड़तीस दलों को अपने साथ जोड़ लिया था। अड़तीस दलों का गठबंधन था। तो इसका जो गठबंधन का जो टूट फूट है वो लगातार देखने को मिल रहा है। पंजाब में इनका साथ छोड़ दिया इनके गठबंधन वालों ने। उसके बाद अब देखिए एक खबर आई है कि कैसे जो है BJP का साथ जो है एक और पार्टी ने छोड़ दिया है, यानी कि एनडीए गठबंधन का साथ जो है एक और पार्टी ने छोड़ दिया है। और ये कोई छोटा मोटा चेहरा नहीं बल्कि बहुत बड़ा चेहरा है। जी हाँ, जनसेना पार्टी के प्रमुख pawan kalyan ने एनडीए का साथ छोड़कर टीडीपी का समर्थन करने का ऐलान कर दिया है। pawan kalyan ने एनडीए का साथ छोड़ दिया है। पूरी खबर क्या है वो भी मैं आपको विस्तार से बताऊंगी कि पूरी खबर क्या है, किस तरीके से इस पूरी खबर को जो है प्रमुखता से छापी गई। हालांकि मेन स्ट्रीम मीडिया के कई बड़े-बड़े जो चैनल्स हैं उन पर यह खबर दिखाई नहीं दिया जा रहा है, लेकिन BJP के लिए बहुत बड़ा झटका है। वन इंडिया की खबर है, मैं आपको बताना चाहूंगी कि वन इंडिया लिखता है कि 2024 में होने वाले देश के लोकसभा चुनाव में अब कुछ ही महीनों का वक्त बचा है और इसके साथ ही सत्ताधारी एनडीए और विपक्षी गठबंधन इंडिया के बीच किल किलेबंदी होने लगी है। लेकिन इसी बीच एनडीए को दक्षिण भारत से एक बहुत बड़ा झटका लगा है। दरअसल जनसेना पार्टी के प्रमुख pawan kalyan ने ऐलान कर दिया है कि वो टीडीपी के साथ जाएंगे, इसलिए एनडीए से अलग हो रहे हैं, वो इस पार्टी में नहीं रहना चाहते हैं। pawan kalyan ने एनडीए छोड़ने का ऐलान करते हुए ये बताया है कि तेलुगु देशम पार्टी का समर्थन करने के लिए मैं एनडीए से अलग हो गया हूं। टीडीपी एक मजबूत पार्टी है और प्रदेश में विकास के लिए आंध्र प्रदेश और टीडीपी सरकार की जरूरत है। टीडीपी आज संघर्ष कर रही है और इस लड़ाई में हम उनके साथ हैं। इन हालातों में टीडीपी को जन सैनिकों की जरूरत है और हमारा पूरा समर्थन उनके साथ है। टीडीपी और जनसेना अगर हाथ मिलाते हैं तो आंध्र प्रदेश से वाईएसआर कांग्रेस पार्टी का सफाया हो जाएगा। तो इस तरीके से इन्होंने BJP का साथ छोड़ दिया है। अब आप सोचिए कि BJP को एक एक करके कई दलों ने छोड़ दिया है और मध्य प्रदेश का हालत तो आप देख ही रहे हैं, लेकिन फिर भी मीडिया मास्टर स्ट्रोक और ऐतिहासिक क्षण गिनाने में लगा हुआ है। अब आपको क्या लगता है दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।